नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पे। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चाहे जान चली जाए, गुरुवार को ये तीन काम भूलकर भी मत करना। परिवार हो जाता है बर्बाद, घर में आती है गरीबी और कंगाली। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं गुरुवार के उपाय कि आखिर आपको गुरुवार के दिन ऐसे कौन से काम नहीं करने चाहिए ताकि आपको जीवन में गुरु ग्रह आपका मजबूत रहे, न कि वो आपके ऊपर हावी हो। ऐसा माना जाता है कि जिस व्यक्ति के ऊपर गुरु ग्रह मजबूत रहता है उसकी किस्मत का कोई भी बाल बांका नहीं कर पाता। उसे हर क्षेत्र के अंदर समृद्धि और वृद्धि देखने को मिलती है। धन के मामले में उसे विजय की प्राप्ति होती है और जिस किसी कार्य को वो व्यक्ति हाथ डालता है उस कार्य में उसे निश्चित तौर पे पूरी तरह से सफलता प्राप्त होती है। लेकिन अगर आप गुरुवार के दिन कुछ ऐसे कार्यों को कर लें तो आपके परिवार पर भारी संकट आता है। आपका गुरु ग्रह मजबूत स्थिति में अगर होता भी है तो कमजोर स्थिति में आ जाता है, यानी कि मजबूत होकर भी गुरु ग्रह कमजोर हो जाता है, जिसकी वजह से आपको कई सारे परिणामों को भुगतना पड़ता है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए बताएंगे कि आपको गुरुवार के दिन कौन से काम नहीं करने चाहिए ताकि आपको किसी भी प्रकार की समस्याओं का सामना न करना पड़े। अगर आप गुरुवार के दिन ये कार्य करते हैं तो सबसे पहले तो आपको ये समस्या आती है कि आपके वैवाहिक जीवन में अच्छा नहीं रहता। आपके पति पत्नी के बीच अक्सर लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, मनमुटाव चलता रहता है, दूरियां बनी रहती है, छोटी-छोटी बातों पर वाद विवाद होने लगता है, संतान संबंधी समस्याएं पैदा हो जाती है, प्रेम संबंधों में क्रोध बढ़ जाता है और आपके अंदर छोटी-छोटी बातों को लेकर क्रोध बढ़ जाता है। दूसरा ये होता है कि किसी भी कार्य को आप क्यों ना कर लें, उस कार्य में आपको असफलता ही प्राप्त होती है, यानी कि सफलता आपसे कोसों दूर भागती है, धन आपसे कोसों दूर चला जाता है, माता लक्ष्मी जी रूठ जाती हैं, रुपया पैसा आपके जेब के अंदर नहीं टिकता। अगर कितना भी आप कमाते हैं पैसा कहीं ना कहीं खर्चा हो जाता है, पैसा बीमारियों के अंदर, दुर्घटनाओं के अंदर, किसी अन्य कार्यों के अंदर खर्च हो जाता है। इसी वजह से इसका ऐसा प्रभाव माना जाता है। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी विनती है, यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करके इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर और लाइक करिएगा। दोस्तों, गुरु ग्रह अगर उच्च स्थिति के अंदर होता है तो खान पान, मान सम्मान और यश के मामलों में वृद्धि देखने को मिलती है। अगर गुरुवार के दिन घर की महिला बाल धोती है या अगर आप नाखून, दाढ़ी या बाल बनाते हैं तो इससे गुरु ग्रह बहुत ज्यादा नाराज होता है और ऐसा करने से राहु की प्रसन्नता देखने को मिलती है। और अगर राहु ग्रह पर भारी, यानी राहु ग्रह गुरु ग्रह पर भारी हो जाता है तो देखते ही देखते आपके बनते काम बिगड़ने चले जाते हैं और गुरु ग्रह नीच स्थिति के अंदर चला जाता है। इसीलिए दोस्तों, गुरुवार के दिन घर की महिलाएँ भूलकर भी बाल को ना धोएँ और नाखून भी ना काटें और ज़मीन को ना खुरदें और साथ ही कभी भी गोबर से कभी भी घर को ना लीपें और साथ ही साथ पुरुष भी दाढ़ी, बाल, नाखून आदि चीज़ को नहीं बनाएँ ताकि आपके जीवन में राहु भारी ना हो। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपके बृहस्पति यानी गुरु ग्रह मज़बूत होंगे और राहु ग्रह कमज़ोर होगा। अब आप क्या चाहते हैं, राहु को मज़बूत करना चाहते हैं या बृहस्पति को? वैसे ही आप ज़रूर करना, क्योंकि गुरुवार के दिन अगर आप गुरु ग्रह को मज़बूत करना चाहते हैं तो ये चीजें बिल्कुल भी ना करें। दूसरी चीज की बात करें तो देखिए, गुरुवार के दिन कभी भी कोई भी व्यक्ति आपके पास आ जाए उधार मांगने के लिए, आप इससे बचना चाहिए, आपको उधार बिल्कुल नहीं देना चाहिए। गुरुवार के दिन उधार लिया गया और उधार दिया गया, दोनों चीजें बहुत ज़्यादा नुकसानदायक देह होती है। अगर आप गुरुवार के दिन किसी भी व्यक्ति को उधार देते हैं तो ऐसे में उधार देने वाला और लेने वाला दोनों ही कंगाली की चपेट में आ जाते हैं। वो पैसा कभी भी सही समय पर वापस आपके पास नहीं आता और कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसलिए गुरुवार के दिन भूलकर भी किसी व्यक्ति को उधार नहीं देना चाहिए। इसी तरह गुरुवार के दिन घर में पोछा लगाने से बचना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार मनाही की गई है कि आप गुरुवार के दिन घर में पोछा और गोबर से ना लीपें। माना जाता है कि इससे घर के अंदर आकस्मिक दुर्घटनाओं का, वास्तु दोष का और नकारात्मकता को आमंत्रित करने के बराबर माना जाता है। लेकिन उसके बाद फिर भी आप गुरुवार के दिन पोछा लगाना ही चाहते हैं तो आपको उस पानी में समुद्री नमक डली वाला, जो डरी वाला होता है, उसे अपने घर के अंदर जो नमक आप खाते हैं डरी वाला, उसे आप इसमें पानी लगा लें, यानी कि जब आप पोछा लगाएँगे तो उस पानी में थोड़ा सा डाल लें ताकि आपको उसका दोष ना मिले, बल्कि इस नमक वाले पोछे को लगाने से माता लक्ष्मी आपके घर में सदैव वास करती है और आपके घर में माता लक्ष्मी जी खींची चली आती है। उसका उचित परिणाम आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी आपके घर में सदैव वास करें और गुरु ग्रह आपका मजबूत हो तो आपको इन चीजों पर विशेष रूप से ध्यान देना होगा। तीसरी बात, गुरु ग्रह हमारे जीवन में वैवाहिक जीवन और जीवन को समृद्धि का ग्रह माना जाता है। इसलिए गुरुवार के दिन इस बात का भी ध्यान रखें, कभी भी अपनी पत्नी से, अपने माता पिता से या घर के किसी भी महिला से लड़ाई झगड़ा करना साक्षात गुरु को बर्बाद करने के बराबर है और अपने आप को गुरु को यानी कि नीच स्थिति के अंदर लाने के बराबर माना जाता है। इसलिए गुरुवार के दिन अपने माता पिता, अपनी पत्नी या फिर घर के अंदर कोई भी महिला हो, इनको नीचा दिखाने का या उनको गलत ठहराने का प्रयास आपको नहीं करना चाहिए ताकि आपको इसका सकारात्मक परिणाम देखने को मिले।
दोस्तों, अगर लगातार आपके साथ हो रहा है धन की हानि, हो रही है कुछ प्रकार की यानी परेशानियां, कोई भी कार्य करते समय आपको परेशानियों का सामना करना पड़ता है, अचानक आपके जेब से पैसा गिर जाता है या अचानक आप बीमार पड़ जाते हैं और अचानक आप यानी धन तो कमाते हैं लेकिन खर्च हो जाता है, बनाते हैं कुछ नया प्रोग्राम लेकिन वो बन नहीं पाता, चाहते हैं उन्नति के सारे दरवाजे आपके खुल जाए, परेशानियां आपको ऐसे में छुटकारा ही नहीं छोड़ रही है, तो कम से कम आपको पांच गुरुवार के दिन आपको बिना कैंची या चाकू अर्थात बिना उधारधार चीज़ों से काटी गई सब्जी या ऐसी चीज़ें गुरुवार के दिन आपको खानी चाहिए। आपको निश्चित तौर पर फायदा प्राप्त हो जाएगा, क्योंकि ऐसा करने से राहु का क्रूरता प्रभाव आपसे दूर रहता है और आपकी गुरु ग्रह की मजबूती का एहसास होने लगता है। और दोस्तों, गुरु ग्रह एक बार मजबूत हो जाए तो सोने पे सुहागा। गुरु ग्रह के मजबूत होने से जीवन में धन धान्य, सुख समृद्धि, यश, मान सम्मान सब कुछ प्राप्त होता है। गुरु ग्रह मजबूत स्थिति में स्वास्थ्य का भी लाभ प्रदान करते हैं। वैवाहिक वैवाहिक जीवन जो होता है बहुत सुखदपूर्ण होता है। संतान की प्राप्ति समय पर हो जाती है। इसी तरह अगली अगर आप यानी कि घर की महिलाएं जो हैं गुरुवार के दिन खासकर भूलकर भी पीपल के पेड़ के नीचे जल ना चढ़ाएं गुरुवार के दिन, यानी कि आप चाहे इस वाले गुरुवार या अगली गुरुवार जो भी आपको यानी कि जब आप जाते हैं पानी चढ़ाने, जो खासकर महिलाएं हैं बिल्कुल भी ना चढ़ाएं गुरुवार के दिन, बल्कि आप शनिवार के दिन पीपल के पेड़ में जल चढ़ाया करिए। तो पीपल के पेड़ में गुरुवार के दिन जल चढ़ाना साक्षात बुरी शक्तियों को घर की ओर आमंत्रित करने के बराबर होता है। तो माना जाता है कि विशेष तौर पर महिलाओं को इस दिन भूलकर भी पीपल के नीचे जल ना चढ़ाएं, ये आपको विशेष रूप से ध्यान देने की जरूरत है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके गुरु ग्रह मजबूत होंगे। तो दोस्तों, गुरुवार के दिन पीले हल्दी का चंदन लगाना चाहिए, भगवान बृहस्पति की पूजा आराधना करना चाहिए, धन धान की वृद्धि होती है। जीवन में सदैव आपके घर में साक्षात माता लक्ष्मी जी का वास होता है और माता लक्ष्मी जी जिसके भी घर में वास करती हैं उसके घर में धन की कमी नहीं होती है। तो दोस्तों, चाहे जान चली जाए, गुरुवार को ये तीन काम भूल कर भी मत करना, क्योंकि ऐसा करने से घर में विपत्तियां, संकट और समस्याएं उत्पन्न होने लगती है। तो दोस्तों, ये काम नहीं करेंगे तो माता लक्ष्मी जी और बृहस्पति ग्रह आपके घर में सदैव वास करेंगे और आपके घर में सुख संपत्ति वैभव का प्रदान करते रहेंगे। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से हर हर जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और उसे शेयर करिए। जय माँ लक्ष्मी।